जब आप MIUI को यूज़ करते हैं तो मैं आपको एक चीज़ बताऊं कि MIUI में ना आपको कुछ ऐप्स में एक रिस्ट्रिक्शन देखने को मिलती है आपके रिफ्रेश रेट की। फॉर एग्जांपल जो मेरा डिवाइस है वो 120 हर्ट्ज़ रिफ्रेश रेट सपोर्ट करता है, लेकिन कुछ ऐप्स लाइक यूट्यूब वगैरह में इसके जो रिस्ट्रिक्शन है वो 60 एफ पी एस तक ही रहेगी। लेकिन अभी मैं आपको, आपको एक चीज़ बताता हूँ, जैसे यूट्यूब पे बाय डिफ़ॉल्ट आपका जो डिवाइस का रिफ्रेश रेट है वो एक स्टक है, एक उस चीज़ पर रिस्ट्रिक्टेड है अबाउट 60 एफ पी एस, लेकिन आप देखिए मैं 120 एफ पी एस को भी सपोर्ट कर पा रहा हूँ यूट्यूब पर। इसी के बारे में ये वीडियो है। ये एक magisk module है जो आप कैसे इंस्टॉल करेंगे उसके बारे में ज़रूर मैं बात करूंगा। और इससे आप किसी भी ऐप में जिसमें रिस्ट्रिक्शन लगी हुई है MIUI के द्वारा बाय डिफ़ॉल्ट, जिसमें आप 60 एफ पी एस से ज़्यादा सपोर्ट नहीं कर सकते, उस चीज़ को आप यहाँ पर रिमूव कर सकते हैं, उस रिस्ट्रिक्शन को रिमूव कर सकते हैं। This is a very useful thing. एक बार चल के मैं आपको कंफर्म करा देता हूँ कि एज यू कैन सी मेरी जो डिवाइस है उसमें 120 हर्ट्ज़ रिफ्रेश से सपोर्ट करता है। मैं यूज़ कर रहा हूँ Redmi Note 10 Pro। 120 hertz refresh rate के बावजूद जैसे मैं यूट्यूब वगैरह ऐप को ओपन करता हूँ तो वहाँ पर जो ये रिफ्रेश रेट है वो एक्चुअली में रिस्ट्रिक्टेड है, मैं 60 एफ पी एस से ज़्यादा यूज़ नहीं कर सकता हूँ। एक मैं हिडन फीचर आपको बताता हूँ MIUI में जो कि काफ़ी अच्छा है, शायद आप में से ज़्यादातर यूज़र्स को मे बी, मे बी नहीं पता होगा। डेवलपर ऑप्शंस में आप चलेंगे तो पावर मॉनिटर का एक ऑप्शन देखने को मिलता है आपको MIUI डिवाइसेस में, जिसमें सबसे टॉप एक फीचर देखने को मिलता है फ्रेम रेट मॉनिटर टूल्स। इसमें क्या होता है, इसमें बाकी सब चीज़ें कोई आपके मैं ज़्यादा काम की बात नहीं करूँगा, आपको बताऊँगा एफ पी एस आप यहाँ से इनेबल कर सकते हैं, जो कि आपने अभी देखा। जैसे मैं यूट्यूब को ओपन कर रहा हूँ आप देखिए 115 F P S, 120 F P S, तो ये चीज़ आपको देखने को मिलती है। तो आप यहाँ से देख सकते हैं कि आपके जो डिवाइस है बाय डिफ़ॉल्ट, अगर आप यूट्यूब को एग्जांपल लें तो वहाँ पर जो स्क्रीनशॉट है, सॉरी वहाँ पर जो आपका एफ पी एस है वो रिस्ट्रिक्टेड होगा, आपका रिफ्रेश रेट रिस्ट्रिक्टेड होगा, 60 एफ पी एस से ज़्यादा सपोर्ट नहीं करेगा बाय डिफ़ॉल्ट। उसको आप इसमें आकर चेंज कर सकते हैं। यह है MIUI परफॉर्मेंस के रिलेटेड एक ऐप है, एक ट्वीक है। आप देखिए मैंने यूट्यूब के अंदर जो रिस्ट्रिक्शन है उसको अभी बाय डिफ़ॉल्ट डिफ़ॉल्ट कर दिया है। तो अभी मैं लाइव आपके सामने यूट्यूब को ओपन करूंगा, उसमें आप पहले, सबसे पहले मैं एफ पी एस को एक बार के लिए इनेबल कर देता हूं, आपको बता देता हूं कि आप देखिएगा यूट्यूब पे बाय डिफ़ॉल्ट आपको 60 एफ पी एस ही सपोर्ट करेगा। तो मैं चलता हूं यहाँ पर, फ्रेम रेट को मैंने इनेबल कर दिया, चलते हैं यूट्यूब पे। आप देखिए मैंने अपने डिवाइस में एक्चुअली में 120 एफ पी एस को इनेबल करा हुआ है, 120 हर्ट्ज़ रिफ्रेश रेट को। जैसे मैंने यूट्यूब को ओपन किया आप देख सकते हैं 60 एफ पी एस चल रहा है बाय डिफ़ॉल्ट। इस चीज़ को दूर करने के लिए ये वाला magisk module है, तो मुझे पर्सनली बहुत ज़्यादा पसंद है ये magisk module. हम बात करें MIUI परफॉर्मेंस सेवर की, जिसमें आप इसमें जितने भी ऐप्स हैं उनको आप मैक्सिमम एफ पी एस पर रन कर सकते हैं। और मैक्सिमम एफ पी एस का मतलब यहाँ पर 120 हर्ट्ज़ एक्चुअली नहीं है, मैक्सिमम यानी कि जितना भी आपका डिवाइस सपोर्ट करता है। जैसे मेरे केस में 120 है, आपके केस में 90 हो सकता है, आपके केस में 144 भी हो सकता है, I am not sure, लेकिन ये चीज़ आपके डिवाइस में काम करेगी। ये एक LSposed का मॉड्यूल है जिसमें आपको इस मॉड्यूल को इंस्टॉल करना है एज एन ए पी के file and done. LSposed को कैसे इंस्टॉल करना है, मॉड्यूल्स को कैसे सेटअप करना है, मैं उसके ऊपर एक वीडियो ऑलरेडी बना चुका हूँ, तो लिंक आपको मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन में, वहाँ पर जाकर आप चेकआउट कर लीजिए। बस यही सब था आज की इस छोटी सी वीडियो में। मुझे उम्मीद है वीडियो आपको पसंद आई होगी। इस वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिए, इस वीडियो को शेयर ज़रूर कर दीजिए और इस चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब ज़रूर कर देना। इस तरह के बहुत ही कमाल के एंड्रॉइड के मॉड्स, ट्वीक्स, ऐप्स की वीडियोज़ आपको देखने को मिलती रहती हैं। Good bye.